Hello everyone, welcome back to my blogs. तो आज मैंने जो है अपना कोई डेली व्लॉग या कोई भी रेसिपी ऐसी वीडियो नहीं अपलोड की है, बल्कि आज मैंने अपनी शादी की वीडियो जो है आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो I hope आप लोग को अच्छी लगेगी। तो मेरा नाम है लिली और मेरे हस्बैंड का नाम है विरूपाक्ष। तो मेरी शादी जो है आज से नौ साल पहले हुई थी, पच्चीस अप्रैल बुधवार। तो ये आप लोग को देख के पता चल रहा होगा। तो बस I hope आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगेगी। तो प्लीज़ लाइक भी कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इस वीडियो में आपको बिहारी कल्चर की शादी देखने को मिलेगी, पूरी रीति रिवाज होती है। वैसे मैंने बहुत ही जो है दो ढाई घंटे की वीडियो थी, इसको मैंने बहुत छोटा करने की कोशिश की है। जो मेन मेन रस्में होती है वो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो जो भी है आप लोग देखिएगा और आप लोग को अच्छा लगेगा। तो यहाँ जो मैं है मंडप पूजन की तैयारी हो रही है, मंडप पूजन होगा। जो लड़की की शादी होती है तो उसमें मंडप बनता है, तो उसी के लिए मैं यहाँ पे मंडप पूजन कर रही हूँ। पंडित जी मुझसे मंडप पूजन करा रहे हैं। तो यहाँ पे जो है बिहारी कल्चर में जो बांस की जो मंड मंडप बनते हैं नौ बांसों, ये जो रस्म है आंगन में होती है, जिसके कारण बहुत तेज़ धूप थी। अप्रैल महीने का दिन है तो बहुत तेज़ धूप होती है, इसलिए छाता लगाकर ये सब हो रहा है। और उसके बाद जो है पूजन के बाद घर के जितने भी जेंट्स होते हैं वो इस जो गड्ढा बना हुआ था बांस उसमें लगाने के लिए, तो सब मिलकर है जो उसमें लगाते हैं। उसके बाद फिर उस बांस की भी पूजाई होती है। तो उसके बाद जो है घर की जितनी भी लेडीज़ है यहाँ पे हल्दी लगाती हैं, मतलब हल्दी नियम है। तो और उसके बाद जो चुमावन की रस्म होती है, मतलब चावल से जो है घर की जितनी भी सुहागन होती है वो लड़की को जो है चुमावन करती हैं। इसके बाद जो है ये नेक्स्ट डे का वीडियो है, ये मटकोर कहलाता है। मतलब लड़की की माँ, घर की जितनी लेडीज़ होती हैं सब मिट्टी कोड़ने के लिए जाते हैं। तो ये यहीं पे ढोल का भी पूजा किया जा रहा है, कुछ रस्में होती हैं ढोल जो बजता है उसका। तो माँ ये मेरी यहीं पे वो कर रही हैं जो, और ढोल वाले को नेक दे रही हैं कि ढोल बजाना होगा। ढोल बजते हुए ये सब रस्में होती हैं। तो बस यहाँ पे घर की जो सारी लेडीज़ है वो निकल चुकी है मटकोर करने के लिए। तो बारात जिस रास्ते से आती है उसी रास्ते में है जो ये मिट्टी कोड़ने की रस्म होती है। तो यहाँ पे मेरी माँ आ चुकी हैं और ये जो कुदाल आप देख रहे हैं इसी की पूजा की जाती है, ताकि इससे मतलब हल्दी तेल और सिंदूर से उसके बाद जो है मिट्टी कोड़ कर फिर माँ जो है अपनी आंचल में लेंगी और इसी मिट्टी को शायद मंडप में कुछ रस्म होती है वहाँ की जाती है। तो यहाँ देखिए माँ लोग घर आ चुकी हैं और जो मिट्टी था वहाँ पे उनका भी कुछ पूजन होता है। और बहुत सी ऐसी रस्में हैं जो मैं नहीं जानती हूँ, पर जितना भी जानती हूँ आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। और छोटी छोटी बहुत ही ऐसी रस्में हैं जो मैं नहीं कर पा रही हूँ कि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो बस यहाँ दीपक जल चुका है, घड़े में जो पानी भरा जाता है मंडप में, तो वो ढल चुका है और उसके बाद जो है हल्दी की रस्म होती है। वैसे तो जो हल्दी की रस्म है, लड़की को जो हल्दी है, लगन जिस दिन लगन आता है उस दिन से शादी के दिन तक उन्हें हल्दी लगती है, पर मेन जो हल्दी लगाने की रस्म होती है वो आज है। तो यहाँ पे पहले जेंट्स लोग लगाते हैं, उसके बाद फिर घर की लेडीज़ है, जो दुल्हन है, लड़की है, उसको हल्दी लगाया जाता है मंडप में ही बैठकर। तो ये है मेरे पापा हैं जो मुझे हल्दी लगा रहे हैं और ये टाइम जो है बहुत ही इमोशनल होता है और ये जो मेरी माँ है वो लगा रही है, तो सब लोगों ने लगा लिया है। और उसके बाद जो फिर से चुमावन की रस्म होती है ये। और बिहारी कल्चर में जो है हर रस्म है उसके बाद जो चुमावन का रस्म होता है। और फिर जो आता है उसके बाद नेक्स्ट डे शादी का दिन आता है। तो यहाँ जो है शादी के दिन वाले ही दिन में सत्यनारायण की पूजा कहलाती है। तो यहाँ पे जो है देखिए चारों ओर सजावट भी, पंडाल का काम भी चल रहा है और घर में जो है सत्यनारायण की पूजा भी हो रही है। तो पहले शादी के पहले जो और ये सब यहीं यहाँ पे जो है लोकगीत होता है, हमारे यहाँ गीत गाया जाता है। बिहारी कल्चर में गीत ना हो किसी भी फंक्शन में तो उसके बिना तो अधूरा ही है। ढोल पर जो है सभी गीत करते हैं। तो यहाँ पे मेरी मम्मी पापा जो है वो सत्यनारायण की पूजा कर रहे हैं घर में और रात में आज शादी है तो यहाँ पे पूजा चलेगी, फिर गणेश जी का निमंत्रण दिया जाता है। और यहाँ पे जो है घर के जितने भी बड़े लोग हैं उनको मम्मी पापा जो है पूजाई करते हैं, मतलब कपड़ा देकर प्रणाम करते हैं और घर के जितने भी बड़े होते हैं उनको प्रणाम पूजाई की जाती है। तो बस इसके बाद घर की वही सब पूजा चल रही है। उस उसके बाद जो है बारी आती है प्रसाद वितरण की, क्योंकि पूजा हुई है सत्यनारायण की तो प्रसाद तो सबको देना बनता है। और उसके बाद ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे मैं हूँ और पांच मेरी बहनें हैं, सब सब कुंवारी लड़कियाँ हैं। तो यहाँ पे जो है शादी के पहले लड़की को दही और चावल खिलाया जाता है और उसके साथ पांच कुंवारी लड़की रहती हैं। तो यही बस खाना होता है, उसके बाद डायरेक्ट वो शादी के बाद ही खा पाती हैं। और इसके बाद जो बारी आती है मुझे नहलाने की, तो यहाँ पे जो दुल्हन होती है उनको नहलाया जाता है, जो सुहागिन होती है वो सब घर की लेडीज़ मिलकर लड़की को नहलाती हैं और कुछ कुछ रस्में होती हैं, मिठाई खिलाई जाता है। और ये जो आप देख रहे हैं इसमें जो नज़र उतारा जाता है, तो बस सबने नज़र उतार दिया है। और इसके बाद जो है उनका मुंह मीठा कर रही हैं, मुंह मीठा में भी खाना नहीं होता है। और उसके बाद इस, इस जो नज़र उतार के जो आगे रखा जाता है उसको तोड़ना होता है। बस लड़की वहाँ पे जो है ये हो गई है। और उसके बाद लड़की के नहाने के बाद जो है यहाँ पे जो है आलता पहनाने की रस्म होती है, जो आलता लगाया जाता है लड़की को, तो वही मंडप में सब मिलकर आलता लगा रही हैं। और कुछ कुछ बहुत सी रस्में होती हैं, छोटी मोटी बहुत रस्में तो बहुत सी चलती ही रहती हैं। तो यहाँ पे देखिए मुझे आलता लग चुका है। और और उसके बाद जो बारी आती है इमली घुटाई की, तो ये बिहारी कल्चर का एक रस्म है जो मामा की तरफ से होता है। और ये जो है मेरे बड़े मामा जी हैं, तो वो जो इमली घुटाई की रस्म करते हैं, तो मामा की तरफ से कुछ रस्में होती हैं वो करते हैं। मुझे याद नहीं है क्या क्या हुआ था। तो आम के पत्तों से जो है कुछ रस्में जो किया जाता है। और यहाँ पे मेरे मामा की अच्छी खासी खिंचाई हो रही है, उनकी हंसी मजाक लग रहा है, चल रहा है। तो उसके बाद जो है फिर से है जो दुल्हन का जो लड़की होती है उसकी फिर से चुमान होती है, वो हल्दी वाले जो चावल होते हैं पीले चावल से होती है। और ये प्रत्येक रस्मों के बाद ये चलता है और इन रस्मों में जितनी भी लेडीज़ होती है सब करती हैं। तो लड़की की तो जो हालत है बहुत ख़राब हो जाती है बैठे बैठे, कि रस्में जो बहुत लंबी चलती है। तो बस उसके बाद जो है लड़की को ले जाया जाता है। और इधर जो है खाना पीना भी स्टार्ट हो जाता है। बारात जो बारात के आने से पहले जो लड़की के साइड के जितने भी निमंत्रण रहते हैं, लोग आते हैं, उनको खाना खिलाया जाता है ताकि बारात आने के पहले जो है सब खा लेते हैं। और यहाँ मेरे पापा सबका आदर सत्कार कर रहे हैं जितने बड़े हैं। और यहाँ पे जो है सभी जो है बारात आने का इंतज़ार कर रहे हैं और अपने खाने का भी इंतज़ार कर रहे हैं। तो यही है, थोड़ी देर में फिर बारात भी आ जाएगी और लड़की जो है अभी रेडी होने के लिए जाती है कि रस्में सब हो चुकी हैं। तो इस टाइम पे है जो दुल्हन अभी रेडी होती है। तो यहाँ पे जो है बारात आ चुकी है। और इसके पहले जो आपने वीडियो देखा वो समधी मिलन का था, मतलब मेरे पापा और ससुर जी का समधी मिलन चल रहा था। और यहाँ पे जितने भी लड़के आप डांस कर रहे हैं सब मेरे देवर हैं, कोई मेरे हस्बैंड के फ्रेंड है, तो सब अपनी मस्ती में है, अपने बड़े भाई की शादी में जमकर डांस कर रहे हैं। और बाराती में डांस ना हो तो ये हो ही नहीं सकता। और यहाँ पे जितनी भी लेडीज़ आप देख रहे हैं सब मेरे ससुराल पक्ष की है, कोई मामी कोई देवरानी, ये सब है। तो ये सब मेरी बारात में जो है सब लेडीज़ आई थी और ये सब लड़के जितने हैं सब डांस कर रहे हैं। तो बस यहाँ पे जो बारात जो गाड़ी एंट्री हो चुकी है दूल्हे राजा की। और आप लोग सोच रहे हो कि दूल्हे राजा की गाड़ी क्यों नहीं सजी है, तो इसका बहुत लंबा चौड़ा कहानी है, क्योंकि मेरे देवर की भी शादी आज ही हुई थी, मतलब दोनों मेरे हस्बैंड दो भाई हैं तो उनकी शादी रात में हुई थी, मतलब मेरे और मेरे हस्बैंड की, और मेरे देवर की शादी जो है दिन में हुई थी। तो यही गाड़ी गई थी, सजा कर गई थी। लेकिन उस दिन जब वो बारात लेकर लौट रहे थे बहुत ही आंधी तूफ़ान हुई थी और आंधी तूफ़ान के कारण सारे जो फूल है सब सजावट ख़राब हो गई थी। इसलिए तो मेरी शादी तो रात में हुई थी, तो वही गाड़ी आनी थी और बारात आने में लेट हो रहा था, तो वे लोग वैसे ही वही गाड़ी में लेकर आ गए। तो बस सब पूरे बारात की एंट्री हो चुकी है और दूल्हे राजा को है उनको जो गाड़ी से उतरना, पैर नीचे नहीं रखना होता, इसलिए उन्हें गोदी में लेकर आया गया था। और यहाँ पे जो है मेरा छोटा भाई है, मेरे चाचे का बेटा है वो तिलक चढ़ा रहा है, क्योंकि मेरे जो है तिलक की रस्म जो है पहले नहीं हुई थी, मेरी शादी के दिन ही होने वाली थी, तो इसलिए वह तिलक की जो है रस्में चल रही हैं। एक तरफ मेरे हस्बैंड बैठे हैं और एक तरफ मेरा छोटा भाई है जो ये रस्में कर रहा है। इसमें छोटे भाई का ही रस्म होता है तिलक चढ़ाने की। जो बारी आती है वरमाला की,
फूलों का हार पूरा किए गोरी तोर करे अपने ही पिया का दीदार। चोरी चोरी करे अपने ही पिया का दीदार।
तो वरमाला के बाद जो है उसके बाद जो बारी आती है फिर से लड़की का जो है ड्रेस चेंज किया जाता है, क्योंकि फिर ससुराल की तरफ से जो साड़ी आती है वो उन्हें पहनाया जाता है। और जो फिर यहाँ पे जो है भैंसुर जो जेठ होते हैं उनकी एंट्री होती है। तो ये जो बैठे हुए हैं वाइट शर्ट में मेरे जेठ जी हैं और भैंसुर हैं जो बोलते हैं, तो वही उनका जो रस्म है वो करेंगे। तो जो दुल्हन का जेठ होता है वो सब इस टाइम पे जो रस्में होती हैं, कुछ भी जो उन्हें घूंघट देना, उन्हें जो साड़ी कपड़े आते हैं, ज्वेलरी आते हैं, वो सब जो है लड़की को वो देते हैं, जो लड़की के भैंसुर होते हैं यानी जेठ होते हैं वो। तो ये जो मेरे जेठ जी हैं वही ये रस्में सब कर रहे हैं। तो बस ससुराल की तरफ से जो भी चीज़ें आती हैं वो इस टाइम पे पूजा होती है कुछ कुछ, और फिर वो हमें जे यानी लड़की को जो है चढ़ाया जाता है। तो ये सब जो ज्वेलरी आते हैं इसके साथ कपड़े आते हैं, तो वही कुछ रस्में फॉलो करने के बाद जो है इन लड़की के सिर से जो भैंसुर है वो दान देते हैं, क्या होता है पता नहीं, पर वो देते हैं। और ये सब रस्में जो है फॉलो होती है। तो बस, तो ये सब ये ज्वेलरी है जो मेरे ससुराल की तरफ से मुझे आई थी। तो और भी बहुत से कपड़े हैं और भी है जो बैग में रखे हैं, वो सब निकालना नहीं होता है, कुछ कुछ है रस्में फॉलो की जाती हैं। तो उसके बाद फिर ये कुछ और भी रस्में हैं जो चलती हैं शादी में। तो बहुत सी ऐसी रस्में हैं जो अभी पूरी रात चलती है। तो ये सब हो चुका है। और उसके बाद जो है फिर से वही चुमान होता है, क्योंकि इसमें जो है बार बार चुमान होता है प्रत्येक रस्म के बाद। और इसके बाद जो है दूल्हे राजा की एंट्री यहाँ हो चुकी है मंडप पे, मतलब मेरे हस्बैंड की, और उनका जो है ये परछावन किया जा रहा है। तो माँ जो है वो परछावन कर रही है। उसके बाद मामी फुआ जो भी होती है सब मतलब जो है दूल्हे का जो है परछावन करती है। और ये जो उनके हाथ में देख रहे हैं ये लोढ़ा बोलते हैं जिससे मसाला पीसा जाता है वो, तो इसी से जो है परछावन की रस्म की जा रही है। और उसके बाद जो है इनको जो है इनको की जगह दे दी गई है मंडप में जहाँ उन्हें बैठना होता है। तो बस यहाँ पे जो है शादी की पहले थोड़ा बातचीत चल रहा है। और यहाँ पे जो मेरी देख रहे हैं वो मेरी नानी जी है, मतलब मेरी नानी है वो उनसे बात कर रही है कुछ, तो वही चल रहा है। और यहाँ पे फिर इनको धोती पहना दिया गया है, क्योंकि हमारे यहाँ जो है धोती पहनाकर ही शादी होती है, बिना धोती के नहीं होती है। तो वो भी पीले धोती पहनना होता है। तो बस यहाँ पे भी माँ और पापा बैठ गए हैं। और यहाँ पे जो है कन्यादान की जो रस्में हैं वो शुरू हो रही हैं।
तो ये जो मोमेंट होता है बहुत ही भावुक करने वाला होता है और बहुत ही माँ बाप के लिए बहुत ही ये दिन भारी दिन होता है, क्योंकि जिसे, जिस लड़की को माँ बाप जो है इतने दिनों से पाल पोस कर लाड़ प्यार से रखते हैं, आज से जो वो पराई हो जाती है और आज के बाद से जो वो किसी और को उनकी ज़िम्मेदारी दे देते हैं। पर कोई बात नहीं, इस टाइम पे मैं भी बहुत भावुक हो गई थी एडिट करने के टाइम पे। और यहाँ पे जो कन्यादान मेरा चल रहा है तो मेरा हाथ जो है इनके हाथ में दे दिया गया है, ताकि जो है सारी ज़िम्मेदारी आपकी हुई। आज आज से जो है एक लड़के की ज़िम्मेदारी माँ बाप के सर से किसी और के हाथ में दे दिया जाता है। तो कोई बात नहीं, ये भी एक जो है संसार का नियम है और अच्छी भी बात है, ख़राब बात नहीं होती है एक लड़की के लाइफ में। तो बस यहाँ पे तो है सब बहुत इमोशनल हो गए थे, मेरा भाई, मम्मी पापा सभी। और यहाँ पे है चल रहा है ये सब। तो ये जो आप मुकुट देख रहे हैं मेरे ससुराल की तरफ से आया है, क्योंकि मैं मेरे ससुराल में जो बंगाली कल्चर हो फॉलो करते हैं तो वही ये मुकुट पहनना होता है। तो बस ये चल रहा है और यहाँ पे शायद कुछ हवन चल रहा है, तो मैं फिर जो है इनके साइड पे आ गई हूँ। तो कन्यादान होने के बाद जो लड़का लड़की हो एक साइड बैठते हैं और शायद यहाँ पे शादी की रस्में चालू हो चुकी हैं। तो उसके बाद जो आता है वो फेरे की होती है। तो ये फेरे की जो तैयारी हो रही है, तो इनका हाथ जो मेरे हाथ में है और ये मेरे पीछे हैं। तो बस यहाँ पे जो फेरे की तैयारी चल रही है। और यहाँ पे जो है लड़की का जो भाई होता है वो जो सूप में जो लावा देते हैं शायद उसको उसमें देते रहता है, और लड़की जो है दुल्हन जो होती है वो इस लावे को सूप से छिड़कती हुई रहती है। और ये जो पान का पत्ता है पता नहीं इसमें क्या होता है, इसके बारे में मैं नहीं जानती हूँ। तो यही सब जो है शादी की रस्में चल रही हैं, तो आप लोग भी इंजॉय कीजिए कैसी लग रही है मेरी शादी की वीडियो। तो बस यहाँ पे फिर शायद सिंदूरदान होने वाला है, तो इसकी सिंदूरदान शायद पान के पत्तों में मेरे जो हस्बैंड है वो एक बार इससे निकाल कर जो पान के पत्तों में रख रहे हैं, और फिर उसी सिंदूर को मैं उठाकर फिर उसमें जो सिंदूरदान ये होता है उसमें रख रही हूँ। तो ये देखिए ये सब चल रहा है। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ये लोढ़ा रखा हुआ है। तो यहाँ पे जो हस्बैंड को मेरे अंगूठे को मतलब उठाकर उसमें टच करना पड़ता है, शायद कितनी बार वो मुझे नहीं पता। तो वो रस्म होती है। उसके बाद जो है फिर सिंदूरदान होता है, सिंदूर पहनाने का जो और शादी का जो मेन रस्म है यही है। तो बस ये भी रस्म जो है अच्छे से संपन्न हो गई, ये सिंदूर पहनाना।
तो यही है मेन जो शादी का फंक्शन होता है देखा जाए तो। बस इसके बाद है पूरी शादी जो कंप्लीट होती है। आज के बाद है जो लड़की का किस्मत चेंज होती है और उसके सरनेम के साथ दूसरा सरनेम जुड़ता है और वो इसके सिर पर जो है एक ज़िम्मेदारी आती है। तो बस यहाँ पे शादी हो चुकी है हमारी। तो इसके बाद जो है इतनी देर आप देख रहे थे कि एक सिर्फ मेरा चुमावन हो रहा था, अब जो है यहाँ पे हस्बैंड के साथ मेरा चुमावन हुआ वही चावल के साथ। और उसके बाद वो करने के बाद यहाँ पे जो है डलिए में जो है ये बांस का जो डलिया होता है उससे इस रस्म होती है कि इसमें ही पैर रख के आपको पूजा के स्थान तक जाना होता है, नीचे पैर नहीं रखना होता है। मंडप से लेके जहाँ तक जो कोहबर बनाया जाता है या पूजा का जो स्थान होता है वहाँ तक जो है इसमें जाना होता है। तो इसमें लड़का आगे जाता है, लड़की उसके पीछे पीछे उसी में पैर रख कर जाती है। तो यहाँ पे जो है पूजे के स्थान पर जो है पूजा का जहाँ होता है वहाँ पे हम दोनों को बैठाया गया है। तो यहाँ भी बहुत सारी रस्में चलती है, तो आप देख ही रह रहे हैं कि कैसे क्या हो रही है। तो सब यहाँ पे बैठे हुए हैं और यहाँ पे जो है मेरे गोद में जो है एक बच्चे को दिया गया है, मतलब लड़का को दिया जाता है और पूछा जाता है कि क्या आप लोगे, लड़का लोगे या लड़की, या इस टाइप का कुछ पूछा जाता है। तो यही चल रही है। और उसके बाद जो आता है विदाई की टाइम आती है और ये जो है एक लड़की के लिए बहुत ही ऐसा टाइम होता है कि आप कोई भी हो, इस टाइम को देखकर कोई भी अपना जो है आंसू नहीं रोक पाता है, सबको बहुत ही रोना आता है। और यहाँ पे भी मेरी विदाई हो रही है और मेरे पापा बहुत रो रहे हैं। तो बस यहाँ पे सबके साथ जो है हमारी विदाई हो रही है, मिलना हो रहा है कि इस दिन से जो है मेरी बेटी, मेरी बहन सब आज पराई हो गई। तो यहीं पे मेरा विदाई हो रहा है। तो बस यहाँ जो है मेरा जो है सुबह सुबह ही आप देख रहे हैं अंधेरा है चारों तरफ, सुबह सुबह ही विदाई हुई थी। तो बस यहाँ पे मुझे जो है गाड़ी में बैठा दिया गया है और मेरी जो है बहुत हालत ख़राब थी, आपको देख कर पता चल रहा होगा। तो बस मेरी फुआ चाची जितनी भी है सबसे मिलना जुलना हो रहा है और मेरी विदाई चल रही है। और यहाँ पे जो है मेरा भाई मेरा पोर पैर पोंछ रहा है, क्योंकि शायद बोलते हैं पैर पोंछ के रखा जाता है कपड़े में, क्योंकि विधि विदाई होने से सब कुछ चला जाता है क्या, इस टाइप का कुछ। तो यहीं पे मेरा भाई मुझसे यही मेरा पैर पोंछ रहा है। तो बस यहीं पे भी मेरा विदाई भी होता है और इस वीडियो का एंड भी होता है। तो मैं कोशिश करूँगी अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मैं अपनी रिसेप्शन मतलब विदाई के बाद मेरे ससुराल वाला वीडियो भी आप लोग के साथ शेयर करने का। तो बाय बाय।